नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 18 JULY 2020। आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी शनिदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज शनिवार है, श्रावण मास कृष्ण पक्ष की आज त्रयोदशी तिथि है, मृगशिरा नक्षत्र है जो रात्रि में नौ बजकर के चौबीस मिनट तक है और इसके पश्चात आर्द्रा नक्षत्र है, ध्रुव योग गर करण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज वृषभ राशि में प्रातःकाल नौ बजे तक रहेंगे और इसके पश्चात मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के सैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इकतीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः नौ बजे से साढ़े दस बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। यह अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज प्रदोष व्रत है और आज एक बड़ा ही महत्वपूर्ण और विशेष समय है, विशेष मुहूर्त है। शनिदेव की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, शनिदेव ने किसी भी प्रकार से आपको कष्ट दे रखा है या दंड दे रहे हैं, तो मुक्ति का एक साधन है शनि त्रयोदशी, यानी आज का दिन। वैसे तो यह स्थिति वर्ष में दो या तीन बार, कभी-कभी चार बार भी आ ही जाता है, इस तरह की स्थिति बनती है। आज श्रावण मास में एक अत्यंत शुभ समय, श्रेष्ठ समय व्यतीत हो रहा है और इस काल में अगर आप ये छोटा सा प्रयोग करें तो कई तरह के लाभ आपको मिलने वाले हैं। शनिजन्य पीड़ा से मुक्ति मिलेगी, वो तय है। भोलेनाथ की कृपा आपको प्राप्त हो जाएगी, सबसे बड़ी बात यह है। तो दिव्य महाप्रयोग में आज शनि त्रयोदशी प्रदोष व्रत की चर्चा करेंगे।
दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। शुक्र और चंद्रमा युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं। 9 बजे चंद्रदेव राशि परिवर्तन करके मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जहां पर पूर्व से ही राहु बुध हैं। चंद्रमा के आ जाने से त्रिग्रही योग बनेगा और मिथुन राशि में राहु और बुध पहले से ही हैं। सूर्य कर्क राशि में देवगुरु बृहस्पति केतु के साथ युति बनाकर धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। शनिदेव मकर राशि में वक्री होकर के और मंगल मीन राशि में संचरण कर रहे हैं। तो 9 बजे के बाद आज गजकेसरी योग का निर्माण, ग्रहण योग का भी निर्माण आज होगा। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी दैनिक और राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। शनि त्रयोदशी, जिनको प्रदोष व्रत प्रारंभ करना हो उनके लिए सर्वाधिक श्रेष्ठतम मुहूर्त है ये, सर्वाधिक श्रेष्ठ समय है ये, क्योंकि श्रावण मास भोलेनाथ का अत्यंत प्रिय महीना और उसमें भी प्रदोष व्रत, प्रदोष काल में सायंकाल भोलेनाथ की आराधना और भोलेनाथ की आराधना करके शनिदेव की कृपा प्राप्ति का वरदान मांगना। वर्तमान समय में पांच राशियां शनिदेव से कष्ट प्राप्त करती हुई दिखाई पड़ रही हैं। मिथुन, तुला, धनु, मकर, कुंभ और कन्या। कन्या राशि को ढैया साढ़े साती नहीं चल रही है, राशि से शनिदेव पंचमस्थ चल रहे हैं। तो यह है वो पांच राशियां जिनको शनिदेव प्रत्यक्षतः कष्ट प्रदान कर रहे हैं। तो वहीं अगर आपकी जन्म कुंडली में शनिदेव की महादशा चल रही है और किसी भी प्रकार से शनिदेव आपको कष्ट प्रदान कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए आपकी सुरक्षा तय कराने का दिन है। भोलेनाथ की शरण में आ जाइए, आपकी सुरक्षा की गारंटी हो जाएगी। वैसे तो मैंने पूर्व में भी बता रखा है कि मिथुन और तुला, मकर, कुंभ ज्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, धनु को भी। लेकिन अगर आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा पर शनिदेव की दृष्टि है, शनिदेव किसी भी प्रकार से चंद्रमा से संबंध बना रहे हैं, तो निसंदेह ये काल, ये समय आपको कष्ट प्रदान कर रहा होगा।
तो पहले तो ये मुख्यतः पांच राशियां सावधान हो जाएं और इस प्रयोग को करें। वहीं प्रदोष व्रत जिन्हें प्रारंभ करना है वो आज, क्योंकि किसी भी व्रत इत्यादि को उद्याप प्रारंभ करने में शनिवार और मंगलवार का विशेष महत्व है, तो प्रदोष व्रत प्रारंभ करना है श्रावण का महीना और शनिवार का दिन शनि त्रयोदशी, आपको ये व्रत यहीं से संकल्प लेकर के प्रारंभ कर लेना चाहिए। अब वो लोग जो शनिदेव की पीड़ा से मुक्ति पाना चाहते हैं उन्हें करना क्या है? भोलेनाथ को शनिदेव अपना गुरु मानते हैं और भोलेनाथ की कृपा अगर मिल जाए तो शनिदेव बाल भी बांका न करें, आपको छुए न बल्कि आपकी सुरक्षा प्रारंभ कर देंगे। तो करना क्या है? बस हो सके तो फलाहार या हो सके तो बिल्कुल निराहार, जो आपसे संभव हो। अगर आप निराहार रह सकते हैं, व्रत का पालन कर सकते हैं, बहुत अच्छी बात। नहीं कर सकते आप फलाहार ले लीजिए और सायंकाल घर के आसपास जो भी करीब में शिव मंदिर हो वहां चले आइए। भोलेनाथ की आप विधिवत षोडशोपचार और नहीं तो पंचोपचार तो कर ही सकते हैं, पूजा कर लीजिए। और मैंने एक विधि बताई थी, हथेली में मध्यमा उंगली के ठीक नीचे शनि पर्वत है, यह शनिदेव का स्थान है। बस भोलेनाथ का जो शिवलिंग है, अर्घ्या और अर्घ्या के नीचे का जो भाग है उसी के पास हाथ को ऐसे सीधा लगा दीजिए और यहां जो आप तेल की धार देना, सरसों तेल या तिल तेल जो भी है आपके पास, तेल याद रखना है कि शिवलिंग पर ना पड़े और अर्घ्या पर भी नहीं, नीचे नीचे आपको डालते रहना है और जितना तेल है आपके पास वो तेल अर्पित करिए, शनिजन्य पीड़ा से मुक्ति मिल जाएगी। अगर आप ये नहीं करना चाहते तो शनि मंदिर अगर आपके आसपास है तो शनि मंदिर में जाकर के शनिदेव के ऊपर तेल अर्पित कर सकते हैं। भोलेनाथ की पहले पूजा करनी है और इसके बाद तेल वाला प्रयोग, शनिजन्य पीड़ा से मुक्ति मिल जाएगी। और बाकी जो लोग प्रदोष व्रत करना चाहते हैं, संकल्प पूर्वक पंडित जी से संकल्प करवा लीजिएगा, उद्देश्य क्या है, और प्रदोष का व्रत कर सकते हैं। अब चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा 9 बजे तक धन आपकी राशि से द्वितीय भाव में संचरण कर रहे हैं। 9 बजे के बाद राशि से पराक्रमस्थ हो जाएंगे, तृतीय भाव में चले जाएंगे, जहां गुरु के साथ उनका संबंध बनेगा, गजकेसरी योग का निर्माण होगा। मिला जुला करके दिन बढ़िया है, पराक्रम में आपकी वृद्धि होगी और पराक्रम के कारण ही, मेहनत के कारण ही आपके सारे काम बनने वाले हैं। तो वहीं कार्यस्थल पर भी आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। परिवार के बीच अगर किसी बात को लेकर के समस्या परेशानी चल रही है तो उसे किसी और से बताने की जगह, उसमें किसी और को शामिल करने की जगह खुद ही अगर इसका आप हल ढूंढें, खुद ही आप उसे सुलझाने का प्रयत्न करें, तो आप परिवार की मदद से इस समस्या का हल निकाल लेंगे। और आज आपके अंदर गजब का आत्मविश्वास होगा, औरों की मदद करेंगे आप।
मिला जुला करके देखा जाए तो हर प्रकार से दिन बहुत बढ़िया है। और आने वाले दिनों में छुट्टी का प्रोग्राम बनाइए, बाहर नहीं भी जा सकते हैं तो घर में अगर मनाना चाहते हैं घर में ही योजना बना करके समय का आनंद लीजिए। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन कोई बड़ा फैसला अगर करते हैं आप तो आज नहीं करना है। व्यापार से संबंधित कोई भी बड़ा फैसला आज आपको नहीं करना है। धैर्य बना करके रखना उचित है। व्यापार के मामले में तनिक भी जल्दबाजी आज आपको मुश्किल में डालेगी और जीवन साथी से अनबन की संभावना है। आप चाहें तो इस स्थिति को पहले ही रोक सकते हैं, अनबन की स्थिति ही नहीं बनेगी। प्रेम संबंध में उतार चढ़ाव की स्थिति होगी, आप संभालिए। और विद्यार्थियों की बात कर ली जाए तो मन पढ़ाई में आज बिल्कुल नहीं लगेगा। आज सब्जेक्ट छोड़ करके, अपना विषय छोड़ करके बाकी की चीजों में आप अपना मन लगाएंगे या विचार कर रहे हैं बदलाव का, तो अभी आपको ऐसा कोई निर्णय नहीं लेना चाहिए। छोटे भाई बहनों की तबीयत में थोड़ी परेशानी आ सकती है, सावधान रहिए। भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के आज भोलेनाथ की आराधना करिए। मैं कहूंगा प्रदोष काल में चले जाइएगा और प्रदोष काल में जाकर के भोलेनाथ की आराधना करके और उनका अभिषेक करिए गंगा जल से। लकी अंक आपके लिए आठ, लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। और बात वृषभ की कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर ही गोचर कर रहे हैं। नौ बजे के बाद राशि परिवर्तन करेंगे और आपकी राशि से द्वितीय भाव में संचरण करना प्रारंभ करेंगे। धन लाभ की स्थिति को देखते हुए दिन बढ़िया है, सफलता मिलने वाला है। अपने लक्ष्यों पर ध्यान दीजिए। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बेहद खास है, सफलता मिलने वाला है। विशेषकर अगर आप कहीं ऑनलाइन परीक्षा, इंटरव्यू या किसी भी तरह के कंपटीशन इत्यादि में या वाद विवाद से संबंधित प्रतियोगिता में आप भाग लेते हैं, दिन बेहद खास है। अपने तर्क से, अपने ज्ञान से सबको आज प्रभावित करेंगे, सबको अचंभित कर देंगे। अचानक कहीं से लाभ की स्थिति व्यापारियों के लिए बन रही है। नौकरी व्यापार दोनों में ही उन्नति के योग बन रहे हैं और व्यापार के सिलसिले में यात्रा की स्थिति बन रही है जो कि आपके लिए लाभदायी सिद्ध होने वाली है। व्यापारियों के लिए देखा जाए तो पूर्णतः वृद्धि के संकेत मिल रहे हैं। बस एक बात का ख्याल रखिए कि एक बार में एक ही काम हाथ में लीजिए। दाम्पत्य जीवन में नई खुशियां आएंगी। प्रेम संबंध के लिए दिन अत्यंत श्रेष्ठ और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सेहत के लिए दिन सामान्य है। बस अभक्ष्य का आज भक्षण न करें, यानी मांसाहार और मद्यपान से दूरी बनाकर के रखिए। कार्य की अधिकता के कारण मानसिक तनाव और आंखों में जलन की शिकायत हो सकती है। वैसे सेहत में कोई विशेष परेशानी नहीं है। आज विशेषतः प्रदोष काल में भोलेनाथ की आराधना करना श्रेष्ठ सिद्ध होगा। भोलेनाथ के ऊपर दुग्ध अर्पित करिए प्रदोष काल में। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। मिथुन की बात कर लें तो दिन आपके पक्ष में होता प्रतीत हो रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से द्वादश संचरण कर रहे हैं। नौ बजे के बाद आपकी राशि पर आ जाएंगे। अतः सोचे हुए कार्य प्रारंभ करने के लिए तैयारी कर लीजिए। दोपहर के बाद आप उसे प्रारंभ कर सकते हैं। और पैसों की कमी से जूझ रहे थे तो मुक्ति मिलेगी। धन कमाने के अब नए अवसर भी आपको प्राप्त होने वाले हैं। धन लाभ की स्थिति भी बनेगी। और नौकरी पेशा लोगों के लिए देखा जाए तो सामान्यतया दिन बढ़िया है। व्यापारियों के लिए जहां दिन खास दिखाई पड़ रहा है, लाभ की स्थिति दिखाई पड़ रही है, वहीं अपनी चतुराई से आज विशेष आप फायदा पाएंगे। कोई पुराना मसला, पुराने पुरानी परेशानी जिससे आप जूझ रहे थे, उससे निपटने के लिए, उससे मुक्ति पाने के लिए दिन बढ़िया है।
किसी भी बात पर ज्यादा जोर नहीं देना। कहीं भी रहिए, चाहे कार्यस्थल पर हैं या व्यापारिक स्थल पर हैं, जैसा चल रहा है वैसे चलने दीजिए। ये बात घर में भी लागू करिए। छेड़छाड़ करेंगे माहौल बिगड़ेगा। प्रेम संबंध में आज अनबन की संभावना है। दाम्पत्य जीवन की अगर बात करूं तो यहां भी तनाव की स्थिति है। बस जीवन साथी की भावनाओं को समझने की कोशिश करिए। और विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, पढ़ाई में खूब मन लगेगा, मेहनत करिए, सफलता मिलेगी। पूर्व से ही किसी रोग से अगर आप ग्रसित थे तो वो परेशानी आज बनी रहेगी। विशेषकर दंत रोग से ग्रसित थे तो वो परेशानी बनी रहेगी। भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के आज सायंकाल भोलेनाथ के ऊपर सुगंधित द्रव्य इत्र अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। वहीं आप एक और बात का ख्याल रखिएगा, आज प्रदोष व्रत है और आप मिथुन राशि के हैं तो आपको शनि की ढैया चल रही है। प्रदोष काल में भोलेनाथ की आराधना करिएगा और पूर्व में मेरा बताया उपाय आज अवश्य कर लीजिएगा। ढैया के कारण जो भी परेशानी आ रही होगी वो दूर हो जाएगी। कर्क की बात कर लें तो पूर्व में किए हुए प्रयासों का परिणाम अब देखने को मिलने वाला है। हालांकि एक बात बता दूं, गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि परिवर्तन करके व्यय की तरफ जा रहे हैं, सो परेशानियां बढ़ने वाली हैं। आमदनी के नए रास्तों को ढूंढना होगा। समस्या का समाधान निकालने के लिए आपको तत्पर रहना होगा। समस्या आएगी नहीं, समस्या आएगी भी तो आप उससे बाहर निकल जाएंगे, उसको पार पाने में सफल होंगे। किसी बात का अगर अफसोस है, किसी से कोई शिकायत है तो उसे दूर करने का प्रयत्न करिए। करियर में, कार्यक्षेत्र में सकारात्मक ऑफर मिलने वाले हैं। यात्रा की स्थिति बन रही है। व्यापारी हैं तो व्यापार में धन लाभ की स्थिति है। लोगों से आज सहयोग मिलेगा, नए लोगों से आपकी मुलाकात होगी, धन प्राप्ति के संकेत बन रहे हैं। बस एक बात का ख्याल रखिएगा, उधार नहीं देना है, अपने खर्च पर नियंत्रण रखना है। प्रेम संबंध की बात कर लूं तो किसी को प्रपोज करने वाले हैं तो सोच समझ करके ही करिए, क्योंकि सामने से मनाही हो सकती है। हां, अपने प्रेमी को उपहार देने के लिए, सरप्राइज देने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया, किसी भी प्रकार की परीक्षा में सफलता आपको मिलेगी। और वाहन चलाते समय सावधानी बेहद आवश्यक है, अन्यथा चोट चपेट की घटना घटित हो जाएगी। भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के भोलेनाथ को आज सफेद चंदन, विशेषकर प्रदोष काल में सफेद चंदन अवश्य लगाइए। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आज आपके लिए ग्रे है। और बात सिंह की कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा दशम में है, लेकिन लाभ भाव की ओर बढ़ रहे हैं। मिला जुला करके दिन बढ़िया है, दिन खुशियों भरा है। पैसों के दृष्टिकोण से देखें तो स्थिति में काफी बदलाव होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। किस्मत का साथ आपको मिलेगा, भाग्य आपके साथ है। किसी भी तरह की परेशानी से जूझ रहे थे तो उससे मुक्ति मिलेगी और जीवन काल में जो भी समस्या आ गई है उससे मुक्ति पाने के लिए आपको प्रयत्न करना होगा। बस एक बात का ख्याल रखिए, कोई काम जबरदस्ती मत करिए। एक बात बता दूं, आज आपका दिमाग जबरदस्त रूप से सक्रिय रहने वाला है। कोई बड़ी योजना बनाना चाहते हैं तो आज बनाइए। कार्यस्थल पर जितने भी आपके अधीनस्थ लोग हैं वो बिल्कुल आपके साथ मिलकर के काम करेंगे, आपको सहयोग देंगे और अधिकारी भी आपके कार्यों से संतुष्ट होंगे। सभी तरह से मिला जुला करके दिन बढ़िया है, सभी का सहयोग आपको मिलेगा। आपको भी मौका मिले तो सहयोग करिए। और व्यापारियों के लिए भी देखा जाए तो बिल्कुल संतुष्टि देने वाला है दिन, फायदे की स्थिति बनेगी, थोड़ी मेहनत में ही अच्छा लाभ मिलेगा।
पुराने लेन देन को लेकर के आज थोड़ी तनाव की स्थिति जरूर बन सकती है, लेकिन सावधान रहिए और तनाव, बेवजह का वाद विवाद, झगड़ा, इससे दूरी बनाइए। प्रेम संबंध के लिए दिन अच्छा है, प्रेमी की भावनाओं का सम्मान करिए, दाम्पत्य जीवन सुखद और विद्यार्थियों के लिए बढ़िया है दिन। भोजन का आज आपको खास ख्याल रखना है, मांसाहार मद्यपान से दूरी बना करके रखनी है और भोलेनाथ की आराधना अवश्य करिएगा। विशेषकर प्रदोष काल में भोलेनाथ की आराधना करिए। प्रदोष काल में भोलेनाथ के ऊपर गन्ने का अथवा गुड़ का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। और बात कन्या की कर लेते हैं। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर क्या रहा है। राशि से शनि आपके राशि से शनि आपके पंचमस्त चल रहे हैं, सो आपको भी पूरी तरह से सावधान रहना है। जो भी समस्याएं हैं वो जीवन काल में जो चल रही हैं उससे मुक्ति पाने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है। आज प्रदोष काल में भोलेनाथ की आराधना करनी होगी और भोलेनाथ के अर्घ्या के नीचे सरसों तेल अर्पित करना होगा। जीवन काल में कुछ अच्छे मौके मिलेंगे, कार्यक्षेत्र में भी कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है। वहीं कार्यस्थल पर ऑफिस में आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। पैसों के साथ साथ ज्यादातर मामलों में जिसमें आपकी जूझ रहे थे, परेशान हो रहे थे, आपको राहत मिलेगी, सफलता मिलने वाली है। और वहीं नौकरी के लिए प्रयासरत है, यानी नौकरी चली गई है तो यह समझ लीजिए कि भोलेनाथ की ही कृपा, शनिदेव की कृपा, नौकरी मिलेगी। व्यापारियों के लिए दिन अच्छा है, जोखिम भरा कहीं भी निवेश नहीं करना। व्यापार में सामान्य स्थिति बने रहने दीजिए, कोई विशेष जोखिम मत लीजिए और ज्यादा खर्च के कारण आप अपने माथे आज परेशानी ला सकते हैं। किसी के साथ संबंध बिगाड़ने की गलती मत करिएगा। प्रेम संबंध के लिए दिन जहां बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है, वहीं आज आपके साथ कुछ अच्छा हो सकता है, कोई अच्छी सूचना मिल सकती है। मिला जुला करके दिन ठीक है। जीवन साथी की बात को अगर आप मानते हैं तो दिन बहुत अच्छा होगा। विद्यार्थियों के लिए दिन लाभदायक है, कम मेहनत में अच्छे परिणाम, सफलता मिलने वाली है। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, विशेषकर मां की सेहत का विशेष आज आपको ख्याल रखना है। तो प्रदोष काल में आज जाकर के तेल अर्पित करना होगा अर्घ्या की जड़ में और भोलेनाथ की आराधना भी जरूर पहले कर लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए नौ, लकी कलर आपके लिए आज हरा है। और तुला की बात कर लूं तो आपको भी वर्तमान समय में ढैया चल रही है। दिन वैसे तो ठीक है, कार्यक्षेत्र से जुड़े कुछ कुछ बड़े लोगों से आपकी मुलाकात या उच्चाधिकारियों से आज आपकी मुलाकात होने वाली है, जिनसे आपको फायदा होगा। नौकरी, व्यापार और हर तरह से समाज में अपना रुतबा बढ़ाने के दृष्टिकोण से भी देखें दिन बहुत बढ़िया है। धनलाभ के योग बन रहे हैं और आज आपके रुके हुए काम भी पूर्ण होते हुए प्रतीत हो रहे हैं। जरूरत पड़ने पर आज आपको हर प्रकार की मदद भी मिल जाएगी। मिला जुला करके दिन बढ़िया है, इस दिन का लाभ उठाइए। व्यापारियों के लिए दिन फायदा कराने वाला है। लेन देन के मामले में आज आपको सावधानी रखनी होगी, वाणी पर संयम रखना होगा और दूसरों के झगड़े में पड़कर अपना दिन खराब मत करिएगा। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। परिवार, जीवन साथी सबके बीच बढ़िया तालमेल बिठा के रखेंगे आप। घर का माहौल खुशियों भरा रहेगा। प्रेम संबंध के लिए भी दिन बढ़िया और विद्यार्थियों के लिए भी दिन बढ़िया है, बहुत बढ़िया है। कोई अच्छी सूचना जो आपको खुश करने वाली है और सेहत भी बढ़िया, सेहत को लेकर के कोई परेशानी नहीं। थकान और आलस्य से अगर परेशान हैं तो बस अपनी सेहत का ख्याल रखिएगा, जरूरत पड़ने पर समय निकालकर थोड़ा आराम कर लीजिएगा, सब ठीक हो जाएगा। एक छोटा सा काम करना है, प्रदोष काल में भोलेनाथ के मंदिर में चले जाना है। पहले भोलेनाथ की आराधना कर लेनी है आपको और उसके बाद शनिदेव की आराधना करनी है। भोलेनाथ के अर्घ्या के जड़ में ही सरसों तेल अर्पित करना है। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर ब्राउन। वृश्चिक की बात कर लें तो दिन कमाल का है, कमाल का है और मैं समझता हूं कि प्रयत्न करें तो हर समस्या से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आज आपकी मुलाकात उस व्यक्ति से या बात उस व्यक्ति से हो सकती है जिसको आप अपना आदर्श मानते हैं। वहीं आज खुद की प्रेरणा से आप आगे बढ़ते चले जाएंगे, यानी आपको आज मोटिवेट करने वाला कोई और नहीं, आप खुद हैं। कार्यस्थल पर दिन सामान्यतः बढ़िया है, मन प्रसन्न रहने वाला है। कोई ऐसी खबर आपको मिलेगी जो आपको प्रसन्न कर दे। अगर नौकरी चली गई है तो नौकरी मिलने से संबंधित अथवा नौकरी में रहते हुए कहीं और आपने प्रयत्न किया था वहां से अच्छा ऑफर आपको मिल सकता है। तो वहीं निवेश इत्यादि सोच रहे हैं करने के लिए तो इस पर आने वाले दिनों में विचार करिए कैसे करना है, कब करना है और क्या करना है। कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने को लेकर के अगर कोई समस्या थी तो वो समस्या खुद ब खुद दूर हो जाएगी। नौकरी, व्यापार, हर स्थिति को बेहतर बनाने के बारे में आपको विचार करना पड़ेगा और जरूरत पड़ने पर अपने मित्रों से विचार विमर्श कर लेना होगा, यह फायदेमंद होगा। व्यापारियों के लिए दिन बढ़िया है। भविष्य को लेकर के कोई नई योजना बनाना चाहते हैं तो बनाइए और अपने गुस्से पर, लापरवाही पर, दोनों पर कंट्रोल रखना, यानी गुस्सा भी नहीं होना चाहिए और लापरवाह भी नहीं, क्योंकि दोनों से ही नुकसान होगा। और कोई कागजी कार्य है तो आज उसको स्थगित करिए क्योंकि उसमें गलती की संभावना है। मन थोड़ा अशांत हो सकता है, मानसिक तौर पर आप थोड़े चिंतित और परेशान हो सकते हैं। अतः कागजी कार्य जिसमें एकाग्रता की आवश्यकता होती है ऐसे कार्य मत करिए। प्रेम संबंध में सुधार आएगा। जीवन साथी की भावनाओं को अगर समझे तो दाम्पत्य जीवन भी सुखद और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बेहद अच्छा है। घर में छोटे बच्चे हैं तो उनकी सेहत को लेकर के जरा सतर्क और सावधान रहिएगा। छोटे बच्चों की सेहत में थोड़ी परेशानी आ सकती है। भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के भोलेनाथ के ऊपर बिल्वपत्र अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए आठ, लकी कलर हल्का पीला है। और बात धनुराशि की कर लेते हैं। धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। आज कोई खुशखबरी आपको मिलेगी, ऐसी खुशखबरी जो आपके अंदर उत्साह, आपके अंदर आत्मविश्वास और हिम्मत भर दे। धन लाभ की संभावना बन रही है। तो वहीं दिन भर के कार्य आसानी से पूर्ण होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। कार्यस्थल पर अधिकारी आपसे खुश रहने वाले हैं। मन की बात मन में ही रखिए, अपनी योजना का जिक्र किसी से भी मत करिए और आज जो भी मिले उसकी कम से कम तारीफ अवश्य कर दीजिए। जरा ध्यान से सुनिए मैंने क्या कहा। अपनी योजना किसी से नहीं कहनी, मन की बात मन में रखना और जो मिले उसकी तारीफ कर देना है। हाथों हाथ आपको स्वीकार किया जाएगा, लोग आपका धन्यवाद करेंगे और इसी से आपके अंदर आत्मविश्वास मिले आएगा। हाँ, कोई पेशकश या कोई ऐसा ऑफर आपको मिलता है जो लगता तो है कि स्वीकार कर लेना चाहिए, हाथों हाथ पेशकश स्वीकार मत करिए, उस पर पहले विचार करिए, बाद में निर्णय लीजिए। आज आप सबको आकर्षित करने वाले हैं। व्यापारी हैं तो व्यापार में लाभ होगा, बस जोखिम लेने से बचना है। प्रेम संबंध के लिए दिन देखा जाए तो दिन बढ़िया है। प्रेम संबंध को आगे बढ़ाने के लिए, प्रेम संबंध को विवाह में परिवर्तित करने के लिए दिन बढ़िया है, मौके का फायदा उठाइए। दाम्पत्य जीवन सुखद और विद्यार्थियों का दिन भर मन पढ़ाई में लगेगा। स्वास्थ्य सामान्य रहने वाला है, स्वास्थ्य में कहीं कोई परेशानी नहीं। आज गरीबों को भरपेट भोजन कराना है और सायंकाल हो सके तो आप खुद ही व्रत का पालन करिए, निराहार रहिए, नहीं तो फलाहार कर लीजिए। गरीबों को भरपेट भोजन कराइए और सायंकाल भोलेनाथ का पूजन करके भोलेनाथ के यानी शिवलिंग के अर्घ्या की जड़ में सरसों तेल अर्पित करिए। साढ़े शनि की साढ़े साती से ग्रसित हैं आप, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज ब्लू। मकर की बात कर लेते हैं, नौकरी से जुड़ा अगर नौकरी के दृष्टिकोण से देखें तो दिन बहुत बढ़िया और नौकरी से जुड़ी कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है। मानसिक अगर अशांति से जूझ रहे हैं या किसी भी प्रकार से आपको मानसिक अशांति मिल रही है तो पुराना संगीत सुनिए, सुकून मिलेगा। आज अपने हर काम में आपको पूरी तरह से ईमानदारी रखनी है, पारदर्शिता रखनी होगी और जो भी कार्य करिए ऐसा करिए कि कोई उस पर उंगली ना उठा सके, किसी को उंगली उठाने का मौका ही मत दीजिए। कार्यस्थल पर कोई बड़ा कार्य आपको मिलने वाला है और उस कार्य में साथ के जो लोग हैं आपके लिए पूरी तरह से मददगार साबित होंगे। एक बात आपको पहले ही बता करके आज रख दूं कि कंपटीशन की भावना आज घर में ही छोड़ के जाइएगा। किसी को नीचा दिखाने की अगर आदत है आपके अंदर, वैसे तो होती नहीं है, पर है तो दूर करके जाइए, घर में ही छोड़ जाइए। आपके कार्यों की आज आलोचना करने वाले खूब होंगे, बल्कि हो सकता है षड्यंत्र भी रचें। आप निश्चिंत रहिए, कोई बाल बांका भी नहीं करेगा और आपको उनके पीछे पड़ने की आवश्यकता नहीं। व्यापारियों के लिए दिन अच्छा दिखाई नहीं पड़ रहा है, व्यापार में कुछ हानि हो सकती है, जोखिम भरा कोई कार्य आपको नहीं करना है, बिल्कुल सतर्क और सावधान रहना है और बड़े फैसले करने से आज आपको बचना होगा। अपने साथी की तारीफ आज करिए, अगर दाम्पत्य जीवन में कुछ विवाद है, कोई परेशानी है तो वो दूर हो जाएगी। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और लॉ फील्ड के विद्यार्थियों को सफलता मिलने वाली है। सेहत में सिर दर्द की शिकायत और पेट से संबंधित परेशानी आ सकती है, सावधान रहिए। हनुमान जी के मंदिर में आज जाकर के आप अगर शनिदेव की प्रतिमा वहीं पर है तो वहीं पर आपको यह प्रयोग करना है, सरसों तेल शनिदेव पर अर्पित करना है। अगर हनुमान जी के मंदिर में ही शनिदेव की मूर्ति है और अगर नहीं है तो सीधे भोलेनाथ के मंदिर में चले जाइए और अगर दिन भर निराहार या फलाहार रहते हुए भोलेनाथ की पहले आराधना कर लीजिए और इसके बाद शिवलिंग के अर्घ्या में सरसों तेल अर्पित करिए, अथवा ऐसा मंदिर जहां हनुमान जी और शनिदेव एक साथ हो, ऐसे मंदिर में जाइएगा और जाकर के शनिदेव को तेल अर्पित करिएगा। लकी अंक आपके लिए छह, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई। बात कुंभ की कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों को भी अगर देखा जाए तो शनि की ढैया, साढ़े साती की प्रथम ढैया चल रही है। एक ही उपाय है, भोलेनाथ के मंदिर में जाइए, निराहार रहते हुए या फलाहार करके। सायंकाल प्रदोष काल में भोलेनाथ की आराधना करनी है और भोलेनाथ की आराधना के बाद भोलेनाथ के अर्घ्या के जड़ में आपको सरसों तेल अर्पित करना है, अथवा कोई ऐसा मंदिर जो हनुमान जी का मंदिर हो उसमें शनिदेव भी हो, वहां जाकर के शनिदेव को सरसों तेल अर्पित करना है। ऊर्जा का स्तर आपका बढ़ा हुआ रहेगा, मानसिक तौर पर आप सक्रिय रहेंगे। अपनी ऊर्जा का प्रयोग कामकाज की बारीकियों को में को निपटाने में करिए। पराक्रम में आपकी वृद्धि होने वाली है, पूर्व में किए हुए प्रयासों का आपको लाभ मिलने वाला है। तो वहीं आज आपके दोस्त आपके लिए पूरी तरह से मददगार साबित होंगे।
परसों छुट्टी है, सो कहीं घूमने फिरने का कार्यक्रम बना सकते हैं अपने परिवारजनों के साथ, इससे घर का माहौल भी बढ़िया रहेगा। बस एक बात का ख्याल रखिए, कार्यस्थल पर, घर में, व्यापारिक स्थल पर छोटी छोटी बातों पर गुस्सा मत करिए। व्यापारियों के लिए दिन धन लाभप्रद है। व्यापार का विस्तार अगर करना चाहते हैं तो बिल्कुल विचार करिए और आगे बढ़िए, प्रयास करिएगा, सफलता मिलेगी। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। प्रेमी के साथ भविष्य का कोई कार्यक्रम बनाइए। अगर प्रेम संबंध को विवाह में तब्दील करना चाहते हैं तो बहुत बढ़िया। दाम्पत्य जीवन में अगर परेशानी थी तो मधुरता आएगी और विद्यार्थियों के लिए दिन शुभ रहने वाला है। विशेषकर IT field के विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। खान पान पर आपको नियंत्रण रखना होगा, अन्यथा पेट से संबंधित परेशानी, पेट में जलन की शिकायत हो सकती है। और आज का जो प्रयोग मैंने बताया वो कर लीजिएगा, सब कुछ ठीक होगा। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। और बात मीन की कर लेते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? कुछ अच्छे और बड़े फैसले अगर करना चाहते हैं, कुछ ऐसे फैसले जो आपके जीवन काल में कुछ महत्वपूर्ण बदलाव कर दे, तो जरूर करिए। कुछ बड़े अवसर आपको प्राप्त होने वाले हैं, उनका लाभ उठाइए। धन लाभ की स्थिति बन रही है। और कोई भी कार्य करना चाहते हैं, कोई भी कार्य पूरा करना चाहते हैं तो पहले धैर्यपूर्वक विचार कर लेना है और तब उसमें मेहनत लगाइए, बहुत जल्दी सफलता मिल जाएगी। और निवेश के लिए देखा जाए, कहीं निवेश करना चाहते हैं व्यापार इत्यादि में, तो उस पर विचार करिए। आने वाले दिनों में समय बहुत बढ़िया है। आज आप थोड़े ज्यादा ही संवेदनशील रहेंगे। दूसरों की समस्या को भी आज आपको गंभीरता से सुनना है, परंतु दूसरों की समस्या में खुद को नहीं डालना, उससे बचा करके रखिए। अगर आप चाहते हैं कि सामने वाले का आप भला कर दें, उसकी मदद कर दें, तो उसकी समस्याओं से ही जुड़ जाएंगे, तो उसकी मदद कैसे कर पाएंगे। व्यापारियों के लिए दिन अच्छा है। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलेगा, जीवन साथी से सहयोग और प्रेम के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। पार्टनर आज आपकी लगभग हर बात मान जाए, यानी प्रेम संबंध, दाम्पत्य जीवन दोनों के लिए दिन बढ़िया। विद्यार्थियों को आज थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है, मन पढ़ाई से भटक सकता है और सेहत के मामले में बेहद सावधान और सतर्क रहना है। मौसमी बीमारियों की संभावना है, विशेषकर घर में छोटे बच्चे हैं तो उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। और भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के आज भोलेनाथ के ऊपर गन्ने का रस आपको अर्पित करना है। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर हल्का हरा है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।